नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस कार्यक्रम में और मैं हूं आपकी दोस्त एस्ट्रो विजेता। देखिए, साल 2020 जो है ये बहुत सारे परिवर्तनों का साल है और इस साल तो बहुत सारे ग्रह परिवर्तित भी हो रहे हैं और जिसका सीधा असर हमारे आ, आने वाले समय में दिखाई देगा। और जैसा हम जानते हैं कि तेईस तारीख को एक नहीं दो दो ग्रह परिवर्तित होने वाले हैं। जी हाँ, तेईस सितंबर को राहु और केतु दोनों अपनी राशि छोड़ करके दूसरे राशि में प्रवेश करने वाले हैं। राहु केतु का महापरिवर्तन का बड़ा अहम है और ये मजबूत भी है। राहु महाराज वृश्चिक में ऊंच के हो रहे हैं 18 साल के बाद। उसके बाद केतु महाराज भी वृश्चिक में चले जाएंगे और इन दोनों ग्रहों का परिवर्तन देश ही नहीं अपितु विदेश से भी देखने को मिलेगा। विदेश से भी हमें थोड़े बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अभी हो सकता है कि आप नवंबर तक, नवंबर या जब राहु बृहस्पति महाराज के 20 नवंबर को जब वो मकर में चले जाएंगे तो हो सकता है उसके आसपास वो चाइना अटैक कर सकता है, लेकिन वो हार जाएंगे। ये पूरा योग बन रहा है। और ख़ास तौर से हमारे देश के लिए भी तो ये राहु और केतु का परिवर्तन बहुत ही अहम है। इन दोनों ग्रहों का जो सीधा असर होता है ना, लोगों को आर्थिक स्थिति और मानसिक स्थिति से काफ़ी विचलित कर देते हैं, जिनके लिए ग्रह शुभ नहीं होता है। और चार ऐसे ग्रह हैं जिनके लिए ये राहु का परिवर्तन शुभ नहीं है और वो ग्रह है मिथुन, तुला, धनु और मीन। इन चार राशि वालों के लिए राहु महाराज थोड़ी सी परेशानी लेकर के आएंगे। लेकिन कहावत है ना कि जहाँ ताला वहाँ चाबी है। बस हमको क्या करना है, राहु के छोटे छोटे उपाय करने हैं। उसके लिए हम ओम रंग राहवे नमः का आप जाप कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी बोल दे कि गोमेद पहनना है तो आप किसी भी हालत में आप ये चार राशि वाले गोमेद बिल्कुल ना पहने। बस ओम रंग राहवे नमः मंत्र का जाप करें और सरस्वती चालीसा पढ़ें। सरस्वती देवी जो है वो राहु के अधिष्ठात्री देवी हैं, इसलिए सरस्वती चालीसा पढ़ना राहु के दशा, महादशा या राशि परिवर्तन में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इसलिए सरस्वती चालीसा अवश्य पढ़ें। और उसके बाद जो आठ भागशाली राशियां हैं जिनको राहु महाराज दया करने आए हैं, जिनकी समस्याओं का समाधान करने आए हैं, उसमें से तो सबसे पहले आ जाते हैं मेष राशि। तो मेष राशि वालों को अचानक काफ़ी धन मिलेगा राहु के परिवर्तन से। और जब 20 नवंबर को बृहस्पति महाराज मकर में आएंगे तो नव पंचम योग से उनको और भी धन की प्राप्ति होगी 20 नवंबर के बाद। लेकिन हाँ, थोड़ी सी पारिवारिक स्थिति में भी, रिश्तेदारों से भी, भी उसका रिलेशन खराब हो सकता है, इसलिए अपनी वाणी पे संयम रखें। उसके बाद आते हैं मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए भी तो ठीक नहीं है, लेकिन कर्क राशि वालों के लिए भी बहुत अच्छा है और सिंह राशि वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। शनि महाराज उनको भी छप्पर फाड़ के धन देने वाले हैं। बहुत से समस्याओं का समाधान होगा, संतान की उन्नति प्राप्ति होगी और जिनके संतान कष्ट में है, 20 नवंबर के बाद जब बृहस्पति महाराज का राहु परिवर्तन होगा तो उनके संतान भी, उनके संतान की भी उन्नति होगी। उसके बाद धनु लगन और राशि आपके लिए तो बृहस्पति महाराज छप्पर फाड़ करके लाए हैं। जो नहीं सोचे होंगे इस बार राहु और बृहस्पति का योग वो आपको दिला देगा। और उसके बाद हो गया मीन राशि वालों के लिए भी कि तो ठीक ही है, लेकिन आपको थोड़ा सा जब 20 नवंबर के बाद से बृहस्पति महाराज जब मकर में आ जाएंगे तब आपकी स्थिति थोड़ा सा राहु के साथ अच्छा हो सकती है। तो क्या करें इसके लिए, शनिवार को बैगन का दान अवश्य करें। और बैगन क्या करें, किसी गरीब आदमी को बैगन दें या शिव मंदिर में बैगन चढ़ा दें। उसके बाद भैरव मंदिर में आप इमरती और पूरी चढ़ा सकते हैं अगर आपके आसपास भैरव मंदिर हो तो। और उसके बाद क्या है, देखिए कहा तो जाता है कि हर स्थिति में संयम बनाए रखें और देखें इस परिस्थिति में भी आप संयम बना के रखें। फिर देखिए अठारह महीने में कैसे राहु महाराज छप्पर फाड़ धन देते हैं। आज के लिए बस इतना, फिर मिलते एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।